जय हिंद दोस्तों, मैं रजत शुक्ला एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत की भविष्य की ट्रेन की, यानी कि बुलेट ट्रेन की। दोस्तों भारत की बुलेट ट्रेन अहमदाबाद से मुंबई के बीच चलेगी। इस प्रोजेक्ट के पहले फेज़ का काम काफ़ी तेज़ी से जारी है। इसमें सौ किलोमीटर का पुल तैयार हो चुका है, ढाई सौ किलोमीटर तक पिलर भी खड़े किए जा चुके हैं। रिकॉर्ड छः महीने के अंदर नवी मुंबई में तीन सौ चौरानवे मीटर लंबी सुरंग के लिए खुदाई का काम भी पूरा हो चुका है। दोस्तों National High Speed Rail Corporation Limited के अधिकारियों ने बताया कि घनसौली में अतिरिक्त संचालित मध्यवर्ती सुरंग additional driven intermediate tunnel A D I T के पूरा होने से महाराष्ट्र में बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स और सिलफाटा के बीच इक्कीस किलोमीटर लंबी सुरंग के निर्माण में तेजी आएगी। दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जापानी पी एम शिंजो आबे ने चौदह सितंबर दो हज़ार सत्रह को अहमदाबाद में इस प्रोजेक्ट की शुरुआत की थी। इस प्रोजेक्ट का नाम Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor रखा गया है। बुलेट ट्रेन के लिए सुरंग की खुदाई का काम छह दिसंबर दो हज़ार तेईस को शुरू हुआ था। दोस्तों National High Speed Rail Corporation Limited के अधिकारियों ने जानकारी दी है कि ए डी I T छब्बीस मीटर तक झुकी हुई है। इसे बनाने के लिए सत्ताईस हज़ार पाँच सौ पंद्रह किलो एक्सप्लोजन का इस्तेमाल हुआ। दो सौ चौदह बार विस्फोट कर टनल तैयार किया गया। इसके लिए नॉन इलेक्ट्रिक डेटोनेटर्स भी इस्तेमाल किए गए हैं। इस दौरान आग लगने की आशंकाओं से बचने के लिए नॉन इलेक्ट्रिक डिवाइस लगाए गए थे। स्टाफ और वर्कर मिलाकर कुल सौ लोग साइट पर काम कर रहे हैं। प्रोजेक्ट में कुल इक्कीस किलोमीटर लंबी सुरंग बननी है। इसमें सोलह किलोमीटर की खुदाई बोरिंग मशीनों से होगी। पाँच किलोमीटर सुरंग न्यू ऑस्ट्रियन टनलिंग से बनेगी। दोस्तों इस सुरंग का करीब सात किलोमीटर हिस्सा ठाणे के कीक्र में समुद्र के नीचे से गुजरेगा। मौजूदा समय में बी के सी, बिकरौली और घनसौली के पास सावली में तीन शाफ्ट निर्माणाधीन है। यह शाफ्ट टनल बोरिंग मशीनों टी बी एम का इस्तेमाल करके सोलह किलोमीटर लंबी सुरंग बनाने में मदद करेंगे।
दोस्तों बुलेट ट्रेन के रूट में कुल बारह स्टेशन होंगे। इनके नाम कुछ इस प्रकार हैं: मुंबई, ठाणे, विरार, बोईसर, वापी, बिलमोरा, सूरत, भरूच, वडोदरा, आनंद, अहमदाबाद और साबरमती। बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट की दोस्तों कुल लागत एक पॉइंट ज़ीरो आठ लाख करोड़ रुपए की है।
दोस्तों बुलेट ट्रेन के इस प्रोजेक्ट की शुरुआत में यह ट्रेनें रोज़ाना सत्तर फेरे लगाएंगी। एक बुलेट ट्रेन में सात सौ पचास लोग बैठ सकेंगे। बाद में हालांकि इसमें बारह सौ लोगों के लिए सोलह कोच हो जाएंगे। दोस्तों National High Speed Rail Corporation Limited N H S R C L के मुताबिक बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट के तहत चालीस मीटर लंबे फुल स्पैन बॉक्स गार्ड्स और सेगमेंट गार्ड्स को जोड़कर सौ किलोमीटर तक वायडक्ट का निर्माण किया जा चुका है। वायडक्ट एक पुल जैसा स्ट्रक्चर होता है जो कि दो पिलर को आपस में जोड़ता है। आइए दोस्तों अब बुलेट ट्रेन से हटकर बात करते हैं अपने U S B R L rail project की। दोस्तों U S B R L rail project में सी आर एस निरीक्षण होने को है। संगलदान से लेके Reaisi तक का सेक्शन अब लगभग लगभग कंप्लीट होने की कगार पे है।
sangaldan से लेकर Reasi तक के सेक्शन में अभी काम फिलहाल swalkot railway station पर चल रहा है। दोस्तों जो सी आर एस निरीक्षण होना है ये होना है जून में, मोस्ट प्रोबेबली पंद्रह जून से तीस जून के बीच में। और दोस्तों swalkot railway station में अभी काम बचा हुआ है कम से कम एक से डेढ़ महीने का। swalkot railway station पर भी काफ़ी हद तक काम पूरा लगभग हो चुका है, ट्रैक बिछा दिए गए हैं, स्टेशन की बिल्डिंग भी तैयार है और प्लेटफॉर्म्स भी लगभग लगभग तैयार है। टनल नंबर तैंतालीस को swalkot railway station connect करने के लिए रेल ट्रैक्स बिछाए जा रहे हैं इस समय। दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि फाउंडेशन हो चुकी है, अब बस टनल तैंतालीस को swalkot railway station से कनेक्ट करने के लिए रेल ट्रैक्स बिछाए जा रहे हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और U S B R L rail project से अपडेट पाने के लिए इस चैनल पर बने रहें।